नमस्कार दोस्तों, Warts यानी मस्से, इसको लेकर आपके मन में बहुत सारे सवाल होंगे, डाउट होंगे और आपको भी टेंशन होगी कि भैया ये मस्से मेरे हटवाने हैं, लेज़र से हटवाऊं, ऐसे हटवाऊं, कैसे हटवाऊं, या फिर homeopathy में सुना है homeopathy में मस्से बहुत अच्छे से ठीक होते हैं। तो ज़रूरी है समझना कि साइंटिफिकली इफेक्टिव तरीका क्या है homeopathy में मस्सों को रिमूव करवाने का। तो चलिए इस वीडियो को शुरू करते हैं और आपको बताते हैं इन्हीं सब चीज़ों के बारे में डिटेल में डिस्कस करते हैं आपसे शॉर्ट वीडियो में। इसीलिए रिक्वेस्ट करेंगे कि बात समझ में आए तो थम्स अप ज़रूर दीजिएगा, वीडियो को पूरा देखिएगा और लोगों के बीच में शेयर करते हुए चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल मत भूलिएगा, क्योंकि यहाँ इस चैनल पर हम लोग ऑथेंटिक बातें करते हैं और homeopathy की पब्लिक इमेज इंप्रूव करने की कोशिश करते हैं। तो चलिए इस वीडियो में सबसे पहले बात कर लेते हैं कि भाई आखिर ये Warts या मस्से होते क्या हैं। देखिए, Warts या मस्से नॉन कैंसरस स्किन के ऊपर होने वाली एक आउटग्रोथ है। अब आउटग्रोथ का मतलब ट्यूमर नहीं होता है। कुछ लोगों को लगता है जैसे Warts बिनाइन ट्यूमर होते हैं, सच बात है ये एक तरह का बिनाइन ट्यूमर होता है, पर एग्जैक्टली ट्यूमर या फिर किसी तरह की गांठ नहीं होती। अब देखिए, गांठ और मस्सों में फ़र्क समझना ज़रूरी है। गांठ का मतलब है ये हमारी स्किन सरफेस है, स्मूथ है, इसके ऊपर एक स्मूथली नॉर्मल सरफेस के ऊपर एक उभार आ गया, इसे हम कहते हैं गांठ। लेकिन अगर हमारी इस स्किन सरफेस के ऊपर एक हल्का सा फूला हुआ सा कुछ अजीब सा स्ट्रक्चर बन गया जो कि नीचे से पतला है ऊपर से बड़ा सा है, तो उसको हम बोलेंगे मस्से। तो Warts यानी मस्से एक स्किन की आउटग्रोथ है जो कि हमारे स्किन के सरफेस के ऊपर हो जाती है। मस्से कई सारे तरह के होते हैं, इसलिए ज़रूरी है समझना कितने तरह के मस्से हो सकते हैं। सबसे पहले मस्से होते हैं कॉमन Warts. कॉमन Warts का मतलब बिल्कुल स्किन की स्किन जैसे स्किन वैसे ही उसके ऊपर एक स्मूथ सा हल्का सा उभार। ये दाने नहीं होते हैं क्योंकि इनमें दबाने में दर्द नहीं होता है, ये सॉफ्ट होते हैं, पल्पी नहीं होते, मतलब उसके अंदर कोई पानी नहीं होता, स्किन ही होती है उभार की तरह, पर सॉफ्ट होती है, दानों की तरह उठे हुए होते हैं, इन्हें कहते हैं कॉमन Warts. दूसरे होते हैं हमारे प्लांटर Warts. प्लांटर Warts का मतलब है जो हमारे खाल, जैसे हमारा हाथ, हाथ के पाम्स, इसी तरह हमारे सोल्स यानी पैर के तलुए, वहाँ पर जब फ्लैट कर बिल्कुल Warts हो जाते हैं, ठेठ जिसे हम कहते हैं, ठेठ बन जाती है। अब ठेठ यानी कॉन्स और Warts यानी मस्से, फ़र्क क्या है? ठेठ पेनफुल होती है और मस्से पेनफुल नहीं होते। तो मतलब अगर कहीं पे सोल्स के ऊपर आप फिर आप पैर के सोल्स या हाथ के पाम्स के ऊपर कहीं पे भी बहुत ज़्यादा रिजिड कोई स्किन सरफेस हो जाए तो वो भी मस्सा हो सकता है, प्लांटर Warts. एक और तरह के मस्से होते हैं जिन्हें हम कहते हैं फ्लैट Warts. अब ये फ्लैट Warts अक्सर आपके नेक के ऊपर, फेस के ऊपर दिखाई देते हैं। ये बेसिकली डिस्कलरेशन यानी कि हाँ, कोई किसी तरह के दाग या धब्बे नहीं होते, ये स्किन के ऊपर एक हल्का सा उठा हुआ पठार यानी प्लेट्यू सा होता है कि हल्का सा स्किन की एक सरफेस से उठा बिल्कुल फ्लैट रहता है स्किन के ऊपर पैरेलल, और ये भी दिखने में बहुत अजीब लगता है, इसको फ्लैट Warts कहते हैं। इसके बाद आते हैं जेनाइटल Warts, यानी जो हमारे गुप्तांग होते हैं, पेनिस या वजाइना के आसपास के एरियाज में होते हैं। ये नॉर्मली स्किन इन्फेक्शंस की वजह से ही होते हैं। अब जो आखिरी तरह के Warts होते हैं ये सबसे कॉमन होते हैं, हम फिग Warts कहते हैं। अब ये फिग Warts बिल्कुल जैसे नॉर्मल मस्से दिखने में होते हैं ना, उठा हुआ उभार, कॉलीफ्लावर शेप्ड यानी बिल्कुल गोभी के फूल के जैसा उठा हुआ, और उसमें ऊपर आपको दरारें दिखाई देने लग जाएंगी या फिर स्किन फोल्ड्स दिखाई देने लग जाएंगे, उसको हम बोलते हैं फिग Warts. तो अब आपको समझ में आ गया कि मस्से कई तरह के होते हैं, तो ज़रूरी नहीं है कि जो आपको दाना दिख रहा हो वो भी मस्सा हो सकता है और जो आपको डिस्कलरेशन यानी दाग धब्बे दिख रहे हो वो भी मस्सा हो सकता है। ठीक, अब अगला सवाल उठता है ये मस्से होते क्यों हैं? इसका जवाब समझना आपके लिए बहुत ज़रूरी है, क्योंकि इलाज तभी हो सकता है जब आप कारण को जानें। क्यों होते हैं मस्से? ह्यूमन पैपिलोमा वायरस, ये एक वायरल का इन्फेक्शन है, एचपीवी वायरस जिसे हम बोलते हैं। इसके कई सारे स्ट्रेन्स होते हैं और अगर पेशेंट को किसी भी तरह के स्ट्रेन का इन्फेक्शन होता है तो ये मस्से बना सकता है। अब सवाल उठता है एक वायरस मस्से कैसे बना सकता है? समझिए, ये जो मस्से, जो वायरल इन्फेक्शन होता है ये हमारे खून के ऊपर ना होके स्किन की सरफेस के ऊपर होता है। तो जैसे ही स्किन की कांटेक्ट में आएगा ये वायरस रेप्लिकेट करेगा, कई सारे वायरस बनाएगा और ये सारे वायरस स्किन के सेल्स को इन्फेक्ट करेंगे और उसके बाद स्किन के अंदर रैपिड ग्रोथ करेंगे, मतलब एक बार में बड़ी जल्दी जल्दी स्किन में ग्रोथ हो जाएगी। तो होता क्या है, नॉर्मल हमारी स्किन फोल्ड बिल्कुल अपनी स्मूथ होती है, कहाँ पे, जहाँ पे जिस भी पॉइंट पे आपका वायरल इन्फेक्शन हुआ वहीं पे नीचे ही नीचे स्किन के फोल्ड्स जो है वो बनने लग जाते हैं और धीरे धीरे करके वो कॉलीफ्लावर शेप्ड उभार आ जाता है जिसे हम मस्सा कहते हैं। इसीलिए ज़रूरी है समझना कि जो लोग कहते हैं अक्सर आम भाषा में कि अगर मस्से को जड़ से रिमूव कर देंगे तो कभी दोबारा नहीं होगा, तो वो जड़ का मतलब क्या है, वो इन्फेक्शन, वो वायरल इन्फेक्शन जिसे रिमूव करना ज़रूरी है। अब अगला सवाल ये उठता है कि भाई ये आखिर क्या दूसरे को, अगर ये इन्फेक्शन है तो क्या ये दूसरे को इन्फेक्ट कर सकता है? बिल्कुल कर सकता है और ये सबसे ज़रूरी बात है जो आपको समझनी चाहिए। देखिए, Warts का इन्फेक्शन या ह्यूमन पैपिलोमा वायरस का इन्फेक्शन कंटेजियस होता है। ये एक व्यक्ति से दूसरे व्यक्ति में बहुत तेज़ी से ट्रांसफ़र होता है। किस तरह से?
आपको समझना पड़ेगा, अगर आपने अपने मस्से को काट दिया, सपोज आपने शेविंग करी, मस्सा कट गया, तो उसमें से पानी निकलेगा या खून निकलेगा। इसी तरह अगर आपने किसी से कटवा लिया, सपोज घोड़े के बाल से कटवा लिया या जलवा दिया, अगर वहाँ से कोई भी फ्लूइड ऊज आउट होता है या कोई भी खून निकलता है और वो किसी भी सरफेस को टच करता है और फिर उसी सरफेस को कोई दूसरा व्यक्ति इस्तेमाल करता है, तो देखिए वायरस तो वायरस है, तो वायरस जैसे ही शरीर से बाहर आएगा इनएक्टिवेट हो जाएगा, लेकिन दोबारा शरीर के टच में आने पे फिर से एक्टिव हो जाता है और दूसरे को इन्फेक्ट कर सकता है। इसलिए जब भी आप किसी से मिलें, अगर उस व्यक्ति को मस्से हों तो उसकी टॉवल, उसकी चद्दर, उसकी तकिया या इस तरह के उसके कपड़े इस्तेमाल बिल्कुल भी ना करें, ताकि आपको वायरल इन्फेक्शन का खतरा ना हो। अब अगला सवाल ये उठता है कि भाई जब आपने बता दिया कि कोई भी तरीका अपनाओ, अगर जड़ रह गई या तो फिर ये कंटेजियस होता है, दूसरे को हो सकता है, तो क्या सही तरीका है जिससे कि Warts हमारे पूरी तरह ख़त्म हो जाए और दूसरे को इन्फेक्ट भी ना करें। देखिए, homeopathy ही एकमात्र और सबसे इफेक्टिव तरीका है Warts को रिमूव करने का। अब सवाल उठता है जब homeopathy में ही इलाज है तो भाई हम तो Thuja बहुत टाइम से इस्तेमाल कर रहे हैं, तो होता क्या है, बहुत सारे पेशेंट्स हमारे पास आते हैं तो जाप करके आते हैं, ओम थूजाय नमा, ओम थूजाय नमा, ओम थूजाय नमा। कैसे करते हैं भाई, खा भी लेते हैं, पी भी लेते हैं, लगा भी लेते हैं, और कई बार मैंने देखा है बहुत ज़्यादा जिसे कहते हैं मल्टीपल मेडिकेशंस लेकर आते हैं homeopathy में, लेकिन वो मस्सा नहीं हट रहा होता है। इसी वजह से पहले एक डॉक्टर पे दूसरे डॉक्टर पर ट्रांसफ़र होते हैं। लेकिन ट्रस्ट है पेशेंट्स का homeopathy पे कि Warts को रिमूव करती है, इसीलिए उस ट्रस्ट को बरकरार रखना बहुत ज़्यादा ज़रूरी है। तो चलिए बताते हैं। तो जब homeopathy के अंदर इतना अच्छा Warts का ट्रीटमेंट है, सबसे ज़्यादा ज़रूरी है ये समझना कि भाई क्या करें जिससे कि आपको 100% इफेक्टिव तरह से, साइंटिफिक तरह से Warts का रिमूवल हो सके। क्योंकि कई बार देखा है कि पेशेंट्स कंप्लेन करते हैं कि हमें कई कई महीने हो जाते हैं लेकिन हमारे Warts ख़त्म नहीं होते। Thuja हमने बहुत इस्तेमाल करी है, Thuja मदर टिंचर में इस्तेमाल करी है, पीने में इस्तेमाल करी है, लगाने में ट्यूब्स भी इस्तेमाल कर ली, रोल ऑन भी इस्तेमाल कर लिया, सब कर लिया, लेकिन हमारा मस्से नहीं हटे। तो चलिए समझाते हैं सबसे पहले आपको कि क्या सही तरीका है। देखिए, homeopathy में बहुत ज़रूरी है समझना कि जब भी आप हमारे पास Warts के इलाज को लेकर आएंगे तो हम आपसे क्या पूछेंगे। हम क्या पूछेंगे, हम देखेंगे सबसे पहले Warts की लोकेशन क्या है, कहाँ पर मस्सा है, कितना बड़ा मस्सा है, किस तरह का मस्सा है। फिर हम देखेंगे, ये आपसे पूछेंगे कि आपको मस्से के संग में क्या-क्या परेशानी हो रही है, कि भाई आपको कोई खुजली हो रही है, जलन हो रही है, या मस्से में से कोई ब्लीडिंग आ रही है। फिर हमें यह भी देखना ज़रूरी है कि कितने सारे मस्से आपको हो रखे हैं, कि सिंगल है, मल्टीपल है, क्या है, और उसके हिसाब से आपके कुछ और सिम्टम्स को ध्यान में रखते हुए तब हम आपको दवाई देना शुरू करेंगे। तभी जब आपकी जो दवा सेलेक्ट होगी वो दवा आपके मस्से को प्रॉपरली तरह से ठीक करेगी। क्योंकि होगा क्या, हमारे पास homeopathy में एचपीवी infection को ठीक करने के लिए, खासकर Warts के infection को ठीक करने के लिए मल्टीपल एंटीवायरल रेमेडीज़ हैं, लेकिन हमें सही एंटीवायरल तक आने के लिए सवाल पूछने ज़रूरी हैं। अब अगला सवाल ये उठता है कि भाई Thuja को सही तरह से कैसे इस्तेमाल करें कि हमें हंड्रेड परसेंट रिजल्ट मिले मस्से के लिए। देखिए होता क्या है प्रॉब्लम कि ओम थूजाय नमः नाम का मंत्र जो है लोग जपने लग जाते हैं और कोशिश करते हैं कि हमें बस केवल थूजा से ही कोशिश करनी है, यही दवा है जो हमारे मस्से हटा सकती है। सबसे पहले तो इस धारणा को मन से हटाइए। थूजा एक एंटीवायरल रेमेडी है, हाईएस्ट एंटीवायरल्स है होम्योपैथी के अंदर। तो होता क्या है, जब ये दवा ट्यूमर्स में भी इस्तेमाल होती है और इसमें वायरल मस्सों में भी इस्तेमाल होती है, हाईएस्ट एंटीवायरल है, तो होगा क्या, हमें इसकी डोसेज को बहुत लिमिटेड रखना है। सपोज अगर मुझे इस्तेमाल करनी है थूजा मस्से के लिए, पेशेंट्स के लिए, तो या तो मैं थूजा वन एम दूंगा कि तीन डोज दे दी, महीने में एक बार दे दी, उसके बाद सोचा नहीं एक महीने तक, फिर एक महीने के बाद ज़रूरत पड़ी तो देंगे, नहीं तो नहीं देंगे। सिमिलरली अगर बाई चांस लगता है थूजा टू हंड्रेड देनी है तो पंद्रह दिन में एक बार दे दी, दो तीन खुराक दे दी, बंद कर दिया, उसके बाद ज़रूरत पड़ेगी तो पंद्रह दिन के बाद या महीने भर के बाद देखेंगे कि ज़रूरत है या नहीं है। लेकिन हमें करना क्या, हम लोग गलती क्या करते हैं, हर समय थूजा थूजा थूजा, सुबह दोपहर शाम थूजा दो सौ सुबह दोपहर शाम, थूजा थर्टी सुबह दोपहर शाम, क्रीम थूजा की, रोल ऑन थूजा का, हर काम करते हैं। इसीलिए आपको थूजा से इफेक्ट नहीं मिलते, क्योंकि थूजा क्या करती है, वो आपकी गाड़ी के अंदर नाइट्रस ऑक्साइड का काम करती है कि जैसे ही आप थूजा देंगे तो जो दवा आप फर्दर देना चाहते हैं वो और तेज़ी से काम करेंगी, ये काम करती है थूजा। इसीलिए कई बार पेशेंट्स को थूजा ज़्यादा इस्तेमाल करने से रिजल्ट्स नहीं मिलते, क्योंकि वहाँ पर थूजा के बाद और कुछ अच्छी दवाइयों की ज़रूरत पड़ती है। अब अगला सवाल ये उठता है कि थूजा के अलावा और कौन-कौन सी ऐसी दवाइयाँ हैं जो कि मस्सों में बहुत अच्छा काम करती हैं। देखिए, कुछ चार दवाइयों के मैं नाम बता रहा हूँ आपको जो बहुत ही इफेक्टिव हैं मस्सों के लिए। जैसे number one is calcarea carb. Calcarea carb कहाँ देते हैं, जब फेस पे हो रहे हो, नेक पे हो रहे हो, स्मूथ मस्से हो रहे हो और पेशेंट को थोड़ी बहुत जो उसका पेशेंट का मेकअप है वो मोटा तगड़ा मेकअप है, तेज़ी से जो है मरीज़ का वजन बढ़ रहा है, थोड़ा बहुत पेशेंट अनहाइजीनिक रहता है, पसीना बहुत ज़्यादा आता है, कैल्केरिया कार्ब हम दे सकते हैं। इसके बाद दूसरी दवा कौन सी है, कॉस्टिकम। अगर बहुत पुराने मस्से हैं, बहुत समय से हो रखे हैं, हट ही नहीं रहे हैं, वही नेक पर है, आपके फेस के ऊपर है, जगह जगह है और बिल्कुल हार्ड सा मस्सा हो रहा है, अजीब सा मस्सा दिखने में गंदा सा, कॉस्टिकम इज द रेमेडी. इसके अलावा एसिड नाइट्रिक, अरे भाई अगर हमारे पास पेशेंट आया और उसको जो वहाँ पर मस्सा दिख रहा है वो हमें उसमें ब्लीडिंग भी हो रही है, जलन भी हो रही है, अजीब सा महसूस हो रहा है पेशेंट को, इरिटेबलनेस जिसे हम कहते हैं, इरिटेबलनेस हो रही है, तो हम वहाँ पे एसिड नाइट्रिकम इस्तेमाल करते हैं। इसके अलावा डलकामारा, डलकामारा एक बहुत ही अच्छी दवा है मस्सों के लिए। जब हमारे पास पेशेंट आए और उसे बहुत सारे मल्टीपल जो है मस्से हों, गुच्छे की तरह मस्से बन गए हों, संग में पेशेंट हल्का फुल्का एलर्जिक भी हो, वहाँ पर बहुत अच्छी दवा है। तो देखिए थूजा के अलावा जो मैंने ये चार दवाइयाँ बताई हैं ये भी बहुत अच्छी एंटीवायरल रेमेडीज़ हैं आपके मस्सों को रिमूव करने के लिए। इसके अलावा भी बहुत अच्छी दवाइयाँ हैं, लेकिन वो सारी दवाइयाँ जब प्रॉपर केस टेकिंग होती है, सिम्टम्स होते हैं, उसके हिसाब से देते हैं, ज़्यादा बेटर रिजल्ट शो करती हैं। अब अगला सवाल है कि भाई सेफर मेडिकेशन में, सेफ डोसेज में अगर आप कोई दवा हमें बताना चाहें तो कौन सी दवा होगी। देखिए अगर आप सेल्फ मेडिकेशन में कोई दवा इस्तेमाल करना चाहते हैं तो केवल थूजा का मदर टिंचर इस्तेमाल करिए, सिर्फ रात में लगाइए, किसी मुल्तानी मिट्टी या पाउडर में मिलाकर लगाइए और जहां पे मस्से हो रहे हैं सिर्फ उसके ऊपर लगा के रख दीजिए और आधे एक घंटे के लिए छोड़ दीजिए, उसके बाद उसे रिमूव कर लीजिए। मेरे हिसाब से ना तो थूजा की क्रीम ना थूजा का ऑइंटमेंट इतना इफेक्टिव है जितना प्लेन थूजा का मदर टिंचर, वो भी ज़रूरी है अगर आप उसे किसी चीज़ के संग में मिलाकर पेस्ट की तरह लगाएं तो।
तो आज इस वीडियो में मुझे सिर्फ इतना ही बताना था। मैं आशा करूंगा कि मैंने आपको बहुत टू द पॉइंट बातें बताई हैं Warts के ट्रीटमेंट को लेकर। अगर आप संतुष्ट होंगे तो मेरे वीडियो को थम्स अप ज़रूर देंगे और दूसरों के संग शेयर करते हुए चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करेंगे, क्योंकि ऑथेंटिक होम्योपैथिक बातें होंगी तभी होम्योपैथी की इमेज इंप्रूव होगी।